नमस्कार मैं दिपाली आप सभी का स्वागत दिपाली आइस्टो में करती हूं और देखते हैं आज का दिन अनिकी 24 जन्वरी 2022 कैसा जाने वाला है तो चलिए शुरुआत करते हैं मेर्शाशी वालों के साथ मेर्शाशी वालों आज का दिन आपके लिए कही न कही अच्छी परिस्टितियों को लेकर आ सकता है और आपके पास आ सकते हैं कैसे आप उसको चैनलाइज करते हैं या कैसे आप आगे बढ़ते हैं या आपके उपर निर्भर करता है अगर मैं आपकी हेल्थ वाई बात करते हैं ब्रिश्च प्राश्रीवालों के लिए अज के दिन के मैं बात करूँ तो आज का दिन आप के लिए कहीं न कहीं सर्वोत्तम माना जाएगा अगर आप निवेश करने के पॉइंट अव द्यू से इसको कंसिडर करें तो आज के दिन जो लोग लॉंग term investment plans में निवेश करना चाहते हैं, शेयर मार्केट में निवेश करना चाहते हैं, या अध दे सेम टाइम किसी प्रॉपटी के बेचने का इंतजार कर रहे हैं, तो आज के दिन आपको काफी अच्छी परिस्तिती या काफी अच्छी situation या काफी अच्छी डील देखने को मिल सकती है, जिससे आपकी परिस्तिती और अच्छी हो जाएंगी, साथी साथ लंबे समय से चल रहा कोई पारिवानिक तनाओ भी, आज के दिन साजा होता हुआ नजर आएगा, उसमें भी positivity देखने को मिल सकती है, बात करते हैं मिथुन र मिथुन रशीवालों के लिए, मिथुन रशीवालों स्वास संबंदी चिंता हैं, आज के दिन आपकी कम होती हुई नजर आएंगी, professionally बहुल जादा, आप जागरुक रहेंगे, cautious रहेंगे, conscious रहेंगे, नई opportunities के बारे में, आप timely information भी लेते रहेंगे, आपके लिए आफसर अगर मैं देखू, use कर सकते हैं, साथ यसाथ वैपार विस्तार की अगर आप बात करें तो उसमें भी आपको positivity देखने को मिलेगी, मन शान्त रहेगा, परिस्तितियां अनुकूल रहेंगी, साथ यसाथ आज के दिन आप परिवार के साथ बिताएंगे समय, और वो आपको कर करके जाएगा rejuvenate, बात करते हैं करकराशी वालों के लिए, करकराशी वालों आपके अगर long term financial plans हैं, तो आज के दिन कोई भी परिस्तिती में अगर आपको कारण वश किसी कारण वश अगर निवेश करना पड़ सकता है, तो आज के दिन आपको थोड़ा सा रोकना चाहिए अपने आपको थोड़ा सा पोस्पोर्ण करी अपनी इस डील को सोच के समझ के सारे तथ्यों को revise, review करके, recall करके, क्या-क्या उसमें main points हैं, उसके बाद ही आप इस डील में एंटर हुएं, साथ ही साथ अगर आपको लगता है कि नौकरी चेंज करने का मनुकुलतम समय आ गया तो उसमें भी अब आज का दिन आपके लिए सरवोतम बाना जाएगा, किसी व्यक्ति विशेश की बहुमूल सला से आप अपनी परिस्तिती को और जाद अब बहतर बना सकते हैं, स्वास संबंदी चंताएं भी आज के दिन दूर होती हुए नजर आएंगी, बात करते हैं सि जो लोग भाहन खरीदने में एक्षुख हैं या लॉंग टर्म फिनांशल स्टेबिलिटी में अब रिटर्न एक्सपेक्ट करना हैं जहां पर उनोंने पिछले साल इंवेस्मेंट किया था तो अब आपकी परिस्तिती अच्छे होने वाली है, साथ ही साथ आज के दिन लंब जब उसे मैं देखूं तो बिल्कुल सही बनी रहेगी, उसमें कुछ खास उतार चड़ाओ देखने को नहीं मिलेगा, मन आपका शांत रहेगा, पॉजिटिविटी आप इंब्रेस करते हुए आगे चलेंगे, बात करते हैं कनिया राशी वालों के लिए, कनिया राशी वाल सकता है, जो प्रोफेशनली आपको और ज़्यादा इनेबल्ड बनाके जा सकता है, साथ इसाथ परिवार के किसी सदस सिक्स के दोरा ली गई, कोई भी मदद अगर आप लेते हैं उनसे तो आपके लिए काफी ज़्यादा वो हिल्पुल हो सकती है, रिसोर्स फुल बनेंगे कहीं न कहीं कॉमिनिकेशन भी रिष्टों में आज के दिन आप क्लारिटी के साथ लेकर आगे चलेंगे, बात करते हैं तुलाराशी बालों के लिए, स्वास संबंदी चिंता हैं, तुलाराशी बालों आज के दिन आपको फर्स्ट हाफ के दोरान सता सकती हैं, तो अपनी स् साथी साथ आज के दिन पैसा इन्वेस्ट करने से पहले या खर्चा करने से पहले समझ ले सारे तथियों को निया वनुसार देख लें उसके बाद ही आगे बढ़ें जो लोग कहीं न कहीं निवेश करना चाहते हैं गोल्ड में या शेयर मार्केट में या अगर आप रेगुल के समझ के करने की जरूरत है स्वास संबंदी चिंताएं आपको ध्यान देने की आज के दिन जरूरत है नहीं तो आपके लिए बड़ी चिंता का विशे बन सकता है बात करते हैं व्रिष्टिक राशी बालों के लिए व्रिष्टिक राशी बालों आज का दिन आपके साथ को कोई एक अच्छी situation, कोई अवस्था, कोई information, कोई सूचना, कोई situation, कोई अवस्था condition आज के दिन जरूर बनती हुए नजर आएगी कई न कई आप किसी वेक्टिविशेट से भी मिल सकते हैं जो आपको long term financial planning में या career point of view से काफी ज़्यादा लाबदा एक सिद्ध हो सकता है आपके लिए नई चीजों को लेकर शुरुआत करने के लिए सरवदिक लाबदायक माना जा सकता है बात करते हैं धनुराशी वालों के लिए धनुराशी वालों आपके लिए extremely important यह है कि चीजों को आप balance बना कर आगे चले नकरात्मक situation नकरात्मक situation या नकरात्मक अवस्था से अपने आपको आपको दूर करना है साथ ही साथ अगर आपको लग रहा है कि कोई व्यक्ति विशेश आपको negativity दे रहा है तो उसके द्वारा दी गई negativity से अपने आपको immediately detach करिए पैसे के संबंद में कहीं न कहीं किसी व्यक्ति विशेश के साथ आपकी मनमुटाव हो सकता है या तनातनी हो सकती है तो वहाँ पर आपको financial dealings में clarity रखने की जरूरत है और कोशिश करिए कि अगर आप किसी को loan दे रहे हैं तो सारे points या सारी चीज़ें clarity के साथ ही लेकर चलें ताकि बाद में आपको mental tension ना हो परिवार के साथ आज के दिन समय भी बिता सकते हैं जो आपको regimenate at the end of the day जरूर करके जाएगा बात करते हैं मकरा राशी बालों के लिए आपको सता सकते हैं पिता या पिता तुले किसी सदस्य की स्वास्त को लेकर आपकी चिंटाएं लगातार बढ़ती जा रही है और आज के दिन भी बढ़ सकती है इसलिए आपको डॉक्टरी परामर्श लेने की जरूरत है रेगुलर मॉनेटरिंग करने की भी जरूरत है लंबे समय से चल रहा कोई पारिवारिक तनाव अपसाजा होता हुआ नजर आएगा हालकि आपके लिए ट्रावलिंग या काफी जदा हेक्टिक दे आज के दिन इंडिकेटेड है तो दिन के शुरूरात आपको बैलन्स होकर और गनाइस होकर चलने की जरूरत है सबी तथ्यों को रिव्यू करें पॉजिटिविटी इंब्रेस करें और आगे चलिए जिससे की आप अपनी चीजों में काफी जदा स्थिर्ता देख पाएं लंबे समय से अगर आपको लगता है कि आप कुछ नया काम करने की कोशिश कर रहे थे बिजनस स्थिर्ता या व्रिद्धी को लेकर तो अब वो आपके लिए परिस्तितियां फेवरिबल होकर सामने आने शुरू हो जाएंगी बात करते हैं कुमबराशी वालों के लिए कुमबराशी वालों आपके लिए स्थिर्ता बनी रहेगी सब तरफ से पॉजिटिविटी बनी रहेगी कुछ खास उतार चड़ाव देखने को नहीं मिलेगा मन आपका शांत रहेगा विचार आपके प्रबलतम शिखर को चूते रहेंगे पॉजिटिविटी इंब्रेस करी आगे चलते चलिए जिससे कि आपको अपनी चीजों में शुबता है शुब संके देखने को मिले साथ ही साथ आज के दिन किसी व्यक्ति विशेश की तरफ से आपको बहुमूली राय मिल सकती है वो आपका कोई गनिश्ट मित्र भी हो सकता है निवेश के point of view से अगर वो राय दी जाती है तो आप उस दिये गए suggestion को आप review कर सकते हैं और उसमें आप आगे बढ़ सकते हैं साथी साथ अगर आप multiple income resources पे भी आज के दिन काम करना चाहते हैं किसी घर के सदश से के लिए या उसके साथ आप काम काज कर सकते हैं नया शुरू कर सकते हैं उसके लिए कुछ न कुछ efforts कर सकते हैं जो overall परिवार की आर्थिक स्थिरता में काफी जादा लाबदा एक step हो सकता है बात करते हैं मीन राशी वालों के लिए मीन राशी वालों situations favorable रहेंगी मन आपका शांत राएगा लोग आपके काम की तारीफ करते हुए नजर आएंगे कहीं से कोई negativity indicative नहीं है positivity अपने आप में लाईए अपनी situation में परिस्तिती में विचार धाराओं में confidently चीज़ों को address करी आगे चलते चलिए जो आप अपने लिए अपने सोचा है वो परिस्तितियां बहुत जल्दी आप आकलन करके अपने लिए वो परिस्तितियां create कर लेंगे career के point of view से काफी ज़ादा आपके लिए positivity आ रही है आप अपने लिए assimilate कर पाएंगे सारे positive changes और confidence लेवल में भी कल फिराजे रोंगे नमस्कार